मंदिर एक ऐसा स्थान होता है जहां पर हम अपने दुरभागे को सोभागे में बदनने के लिए जाते हैं मंदिर में जाकर कोई भी उपाय किया जाए तो वो बहुत जादा उत्तम प्रभाव देता है इसका कारण ये है कि जब हम मंदिर में जाते हैं तो हमारी उर्जा परिवर्तित हो जाती है मंदिर में जाकर जब हम कोई उपाय करते हैं या पूजा पाठ करते हैं या कुछ मांगते हैं तो ऐसे में उसके संपुर्ण होने के उसके पूरा होने के जो संभावना है वो बहुत जादा बढ़ जाती है तो आज का उपाए भी मंदिर से संबंदित है हर मुनुश्य की चाहत होती है कि उसे अचानक से अपार धन की प्राप्ति हो लेकिन ये धन आपको सिर्फ चाहने भर से तो नहीं मिल सकता इसके लिए आपको मालक्ष्मी को प्रसंद करना होगा तो आज का ये उपाए धन लक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए है अगर आप भी चाहते हैं कि आपको सारी परिशानियों से मुक्ति मिले आपको आपकी मेहनत का फल मिले, धन प्राप्ती हो, धन के आने के सारे मार्ग खुल जाएं तो आप ये उपाय कर सकते हैं, ऐसे में आप लोगों को उत्तम लाप प्राप्त हो सकते हैं मालक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए कुछ बहुत चोटे चोटे उपाय हैं जो आपको करने जरूरी हैं और इसके साथ साथ अगर आप ये उपाय मंदिर में करते हैं तो बहुत उत्तम लाप देंगे ऐसे में पहले उपाय की मैं बात बता देती हूँ आपको अगर आप मालक्ष्मी को प्रसंद करना चाहते हैं तो मालक्ष्मी की पसंदिदा चीजें जो हैं कुम-कुम, अक्षत, गंध, फूल ऐसी चीजें जो मालक्ष्मी को बहुत प्रिया हैं इनको आप मंदिर में ले जाकर मालक्षमी को अर्पित करें। इसमें से सबसे ज़्यादा जरूरी जो वस्तू है वो है गुलाब के फूल। गुलाब के फूल मालक्षमी को बहुत प्रिय होते हैं। अगर आप मालक्षमी को गुलाब के फूल चढ़ाते हैं तो मा बहुत प् इसे में आप मंदिर में गुलाब के फूल ले जाएं वहां पर मां को अर्पित करें और बैठकर लक्षमी स्तोत्र का पाठ करें करकधारा सोत्र का पाठ करें ऐसा करने से भी मालक्षमी की कृपा आप पर बहुत जादा अच्छे से होगी यह तो मैंने आपको एक साधारण उ पाए बताया है जो मालक्षमी की कृपा आप पर बनाए रखता है आज एक ऐसा प्रियोग आपको बताने वाली हूँ जो अगर आप कर लेते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि मालक्षमी आप पर कृपा ना करें इस प्रियोग को आप लिख लें अगर आप इसे लिखना नहीं चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके दुबारा भी देख सकते हैं महालक्ष्मी व्रत के पंदरा दिनों में किसी भी दिन आपने सबसे पहले तो महालक्ष्मी का व्रत करना है शुक्रवार को ये व्रत होता है और आप इसको रखना प्रारंब करें अब आपने जब वरत करना है उसमें से कोई भी एक दिन चुल ले आप उन दिनों में सुभह आप तीन बजे उठ जाएं तीन से पांच बजे के बीच बीच में उठ जाएं जिस दिन भी आपने वरत रखना हो उस दिन कोई भी एक दिन जैसे आपने पंदरा शुकरवार ये वरत किया है उसके पंदरा शुकरवार के बीच में कोई भी एक शुकरवार चुल ले तीन से पांच बजे के बीच में आप उठ जाएं और अपने घर के उस थान पर चले जाएं जहां आपको खुला आसमान दिखता हो ऐसे में हाथ आसमान के और उठा कर लक्षमी से धन की भीक्षा मांगे आप मालक्षमी से बोलें कि मालक्षमी आपका ये जो हथेलिया है आपके जो हाथ है वो पूरी तरह से आमदनी के स्तोत्र को बढ़ाने वाले हो आपके पूरे हाथ भरे हुए हो धन से, वृद्धी से, ग्रोथ से आप जो मांगना चाहते हैं मांग ले इस उपाय को करने से, इस प्रियोग को करने से एक उर्जा प्रवाहित होगी जो आपके वृत करने के नियम को और भी पक्का कर देगी आप उस वृत को लगातार करते रहें जितना भी समय आप करना चाहते हैं बस बीच में एक बार ये प्रियोग जरूर करें आपको बहुत ही अच्छा उनभव होगा और आपकी सारी उर्जा परिवर्तित हो जाएगी धन के आने के सारे रास्ते खुलने लगेंगे धीरे धीरे धन के आने के मार्ग प्रशस्त होंगे और आपकी कमाई में वृत्धी होगी धन आने की जो भी दिखते थी वो सारी दूर हो जाएगी आपको बहुत उत्तम लाग मिलेगा जिस दिन आपने ये उपाय किया है जिस दिन आपने ये प्रियोग किया है उस दिन शाम का समय शुकरवार शाम को आप सवा पांच किलो आटा ले लें सवा किलो गुड ले लें इन दोनों की आप रोटियां बना लें आपने ध्यान रखना है इस बात का कि सवा पांच किलो आ आएगा ये आपको भी नहीं पता होगा आप करके देखिए इस उपाये को अनुभवों को जरूर बताईएगा कि आपको कितना अनुभव हुआ है लाब मिला है मा लक्ष्मी का ये बहुत ही अद्भुत प्रियोग है अगर आप भी इसको आजमाते हैं तो आपको भी जरूर लाब मिलेगा इस प्रियोग को बहुत से लोगों ने आजमाया है और सब को इसके लाब राप्त हुए हैं आप भी इसको जरूर आजमा के देखें भगवान को प्रसंद करने के लिए चोटे-चोटे उपाय करते रहना चाहिए ताकि आपकी उर्जा परिवर्तित रहे और आप धन आने के रास्तों को कभी भी किसी भी तरीके से बंद ना कर सकें आपके रास्ते बहुत सी बाधाओं से बंद हो जाते हैं बहुत सी तकलीफों से बंद हो जाते हैं तो हमें लगता है कि धन हमारे लिए है ही नहीं हमारे लिए ये उर्जा है ही नहीं प्रंतो ऐसा न नवाद.